नमस्कार कैसे हैं आपसे वाशा करते हूं सब बहुत अच्छे होंगे खुश होंगे आज मैं बात करने वाली हूं 20 मइए कि 20 मएई यानि की सोमवार का लेकिन आज मैं बात करूंगे कौन-कौन से खास उपाएं हैं कि जो अब सोम प्रदोश वारे दिन करते हैं तो जिन्दगी में आपको सफलता मिलती है, शादी नहीं हो रही है, तो शादी आपकी बहुत जल्द हो जाए, अच्छे रिष्टे आने शुरू हो जाए, अगर बह पढ़ता है, उस दिन के हिसाप से, परक रधो जोगी महत्त a» है, वह ऋसात में अगर प्रधोश है तो समझा लेजिए सोने पे सुहाइग रभी प्रधोश, प्रधोश का उपाएं, वे बताने वाली हो इस जादा से जादा लोगों बोटिक शेयर करें ज Champions बो जिन्देगी में परिस्ति आची नहीं है, विपरित परिस्ति चल रही है, आप रोगों से लड़ रहे हैं, बिमारियां गेरी हुई है, पैसो की तंगी है, बहुत सारे शुस लाइफ में आते हैं, उस सारे शुस से निकलने के लिए सोम प्रदोश का व्रत करना बहुत ही जादा शुब है और कौन से ऐसे चोटे-चोटे उपाएं हैं जिने करके आप जिन्दगी में खुश्या ला सकते हैं तो इसके पहले एक छोटा समय देना अगर अब ही तक आपने हमारे और आपके दोनों के यूट्यप चानल को लाइक नहीं किया है शेयर नहीं किया है सब्सक्राइब तो जरूर करें, आज हम बात करेंगे सोम प्रदोष के होकर नित्य करते हैं और उस समय जो भी इंसान उनके समक्ष जाकर उनकी पूजा अर्चना करता है उनकी आप अपनी मनुरत उनको कहते हैं और आपके भाव जो है वो निष्टा पुर्वक अच्छे रहते हैं तो आपकी मनों कामने बहुत शिक्द शिवजी पूरे करते हैं ऐ से ही भोले हैं और आपको आज के दिन शिफ पारवती दोनों की पूजा आजना करनी चाहिए आपके घर पर अगर शिफ पारवती कोई तस्वीर है तो इसके इलावा माता को मा पारवती को जो भी औरते ऐसा चाहती है कि उसे पर सभाग्यवती रहें उनके जिंदगी में पती आज के दिन कौन-कौन से उपाई किस चीज के लिए करते हैं तो सबसे पहले बताओ जिन भी विक्तियों की शादी नहीं हो यह शादी में चड़े आ रही है तो इसके लिए आकड़े का फूल जो कि शिफ जी को ही चड़ता है आकड़े के 21 आपको लेने हैं कि फूल को सारी चीजों को लेकर आप महादेव करें यह ऐसा करने से आपके जिंदगी में समस्त जितने भी तरह की परिशानिया सब दूर जाते हैं आज के दिन अगर अब कच्छे दूर में थोड़ा सा काला तिल डालकर ओम नमस्षिवाय कहकर अगर शिवलिंग का भी शेक करते हैं तो आपके सारे ग्रह दोश शनी से अगर जो फीडित हैं जिनकी साथी चल रही है जैसे जिनका पहला चलन चलन दूसरा चलन तीस्टी चलन जो भी चलन रहा है विशा सारे साथ इसकी समस्तिया से उनको मुख्री मिलती है और ऐसा करने से आपके ग्रह धोष पाधाय एं सार कश्रीरह बेल पत्रे है 27 best protect 27我 कष्ठाम लिए राम से श्री राम लिखकर 21 ES 27 27 पत्र आपको 27 पत्रेही लेकर उडिया है लेकर šival इन ऐसा pulse और करने से आप की है जिन में जर्दी जोस्ति पार पर छिरू हो जाता है इसके इलावा आपको नहीं भी मिरते हैं तो एक ही बेल पत्र को बारबार धोकर आप शीराम लेकर उन्हीं कंपर कर सकते हैं ऐसा भी वह कहा गया है कि बेल पत्र कभी भी बासी यह उसको ऐसा नहीं होता है लेकिन ध्यान रखे कि कहीं से तोटा फोटा कटा पटा ना हो पता इसके इलावा आज के दिन अगर आप शिवलिंग पर गुलाब का जल इसके इलावा अगर आप गन्मी का रस अर्विक करते हैं तो भी आपको जिंदेगी में बहुत सुकून मिलेगा आपके लाइफ में पै Sleek करते हैं गी का वहर जिंदेगी में रंग भर जाते हैं इसके इलावा और बहुत सारे उपाये जो कर रहें हूए अपगो क्या करना आ है आज के दिन आपको किसी भी सिवलिंग वाले मंदिर में जाके पांच बाती चाओधर जलाना है जननी घान की पांच आपको राहत मिलेगी, लाइफ में सुकून मिलेगा और अच्छी चीज़े जिंदगी में होना शुरू हो जाएगी, आज के दिन अगर आपको अपना घर चाहिए, तो पांच एट आपको लेकर जाना है, उससे एक छोटा से घर बनाई है, और घर के बीचो बीच घी का दीपा परच लिखकर उस घी के दीपा के नीचे रखकर चले है, ऐसा करने से आपका घर बहुत ही जल्द बनने की आसार शुरू हो जाएगे, आज के दिन 108 चावल के दाने हैं, जो की पूरा हो, कहीं से तूटा ना हो, नमस्षिवाय, नमस्षिवाय करके अपने अलग कर लिए और उसके फाइनेंशल प्राब्लम्स की कोई इशुस है, तो वो भी बहुत ज़दी खत्म होने शुरू हो जाते हैं, आशा करती हूँ मेरे वीडियोज आपको जाल सदर पसंदा रहे होंगे, लाइक करिए, शेयर करिए और सपोर्ट करना ना भूले, सब इस एजासत चाहती हूँ, उदे पजयए झाहते हैं, भगए झाहते हैं.